दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों अमिताभ बच्चन के करियर की पहली सोलो हिट फिल्म जंजीर ने अमिताभ बच्चन को हिंदी सिनेमा में बतौर एंग्री यंग मैन भले ही स्थापित कर दिया हो, लेकिन अगर आप अमिताभ बच्चन की फिल्मों की लिस्ट कायदे में देखेंगे तो आपको एहसास होगा कि अमिताभ बच्चन को सुपरस्टार बनाने में उन फिल्मों का ज्यादा बड़ा हाथ रहा जिनमें वो उस समय के दूसरे बड़े कलाकारों के साथ नजर आए। 1973 में रिलीज हुई फिल्म जंजीर के बाद भी अमिताभ बच्चन की तमाम सोलो फिल्में फ्लॉप रही थी और उनके करियर को असली उड़ान यश चोपड़ा की फिल्म दीवार से ही साल 1975 में मिल सकी थी। इसके बाद शोले, चुपके चुपके, कभी कभी, हेरा फेरी, अमर अकबर एंथनी, खून पसीना, परवरिश, कस्मे वादे, त्रिशूल, मुकद्दर का सिकंदर, काला पत्थर, सुहाग, दोस्ताना, राम बलराम, याराना और नसीब सब मल्टी स्टारर फिल्में हैं। अमिताभ बच्चन का जिक्र आज इसलिए क्योंकि उनकी मल्टी स्टारर फिल्मों में एक भी नाम फिरोज खान के साथ की गई फिल्म का नहीं है। अमिताभ बच्चन और फिरोज खान ने हमेशा एक दूसरे का सम्मान किया और एक दूसरे के काम की इज्जत भी की। बस वक्त का तकाजा ऐसा रहा कि दोनों एक दूसरे के साथ कभी काम नहीं कर सके और ये बात खुद अमिताभ बच्चन को आज तक सालती है। जिस फिल्म में इन दोनों की जोड़ी बनते बनते बिल्कुल करीब से रह गई वो फिल्म थी Dayavan. जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं फिल्म Dayavan की विस्तार से। तो सबसे पहले बात करेंगे हम फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, और उसके बाद हम बात करेंगे फिल्म Dayavan की विस्तार से। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं फिल्म के बारे में। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि 21 अक्टूबर 1988 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। फिरोज खान, माधुरी दीक्षित, विनोद खन्ना और अमरीश पुरी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था फिरोज खान ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को फिरोज खान और जी वेंकटेश वरन ने। फिल्म की स्टोरी थी ये मणि रत्नम की और म्यूजिक दिया था इस फिल्म को लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। अगर बजट की बात की जाए तो तकरीबन एक करोड़ तीस लाख रुपए के बजट में बनी थी यह फिल्म। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ साठ लाख रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में कमाए थे इस फिल्म ने पांच करोड़ रुपए। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तो दोस्तों ये तो बात हुई फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। अब बात कर लेते हैं फिल्म के बारे में। तो दोस्तों फिल्म Dayavan बनने की भी बहुत ही दिलचस्प कहानी है। दोस्तों जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि ये स्टोरी थी मणिरत्नम की। मणिरत्नम की साल उन्नीस सौ तिरासी में आई फिल्म पल्लवी अनुपल्लवी में तब तक हिंदी सिनेमा के लिए अनजान रहे अभिनेता अनिल कपूर को लेकर बतौर निर्देशक अपना करियर शुरू करने वाले मणिरत्नम को मानवीय संवेदनाओं को सिनेमा के पर्दे पर एक पेंटिंग की तरह उकेरने के लिए जाना जाता है।
कन्नड़ में बनी इस फिल्म ने मणिरत्नम का नाम एकदम से चर्चा में ला दिया था। अगली फिल्म उन्होंने मलयालम में बनाई और फिर शुरू हुआ उनका तमिल सिनेमा का शानदार कारवां। कमल हसन और मणिरत्नम की मेगा संगम उन्नीस सौ सतासी में रिलीज हुई फिल्म नायकन से हुआ था। कहानी खुद जो नायकन फिल्म थी तमिल की, इसकी कहानी खुद मणिरत्नम ने लिखी थी। कमल हसन उन दिनों अपने करियर के शीर्ष पर थे। तब न सैटेलाइट चैनल थे, न मोबाइल और ना ही इंटरनेट। यहां तक कि फिल्म की दूसरी भाषाओं की फिल्मों की वीएचएस कॉपी तक देश के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पहुंचने में हफ्तों लग जाया करते थे। लेकिन फिल्म नायकन की कहानी ने पूरे देश में हंगामा मचा दिया था। फिल्म ने साउथ में जो डंका बजाया तो हिंदी सिनेमा के बड़े-बड़े दिग्गज इस फिल्म की रीमेक बनाने के लिए उत्साहित हो गए और फिल्म Dayavan रीमेक थी तमिल फिल्म नायकन की। दोस्तों, फिल्म Dayavan का अमिताभ बच्चन से कनेक्शन ये है कि मूल फिल्म नायकन के हिंदी रीमेक राइट्स खरीदने के लिए तीन लोग उन दिनों भागदौड़ कर रहे थे। अमिताभ बच्चन का ये वो समय था जब वो राजनीति में अपने हाथ जलाकर वापस मुंबई सेटल हो चुके थे। फिल्म उनके पास कुछ खास नहीं थी और ना ही उनका ज्यादातर वक्त जो था वो अपने प्रतीक्षा घर में सहायकों के साथ बातचीत करने में या फिर घर की देखरेख में ही बीतता था। एक दिन उनके पास फिरोज खान का फोन आया। अमिताभ तुरंत भागकर फिरोज खान से मिलने गए। फिरोज खान ने तब तक फिल्म नायकन के हिंदी रीमेक राइट्स उस वक्त के हिसाब से बहुत ही बड़ी रकम चुकाकर हासिल कर लिए थे। अमिताभ बच्चन को लेकर ये रीमेक निर्देशक टीनू आनंद भी बनाना चाहते थे। उनकी फिल्म शहंशाह रिलीज हो चुकी थी। फिरोज खान और टीनू आनंद के अलावा जो तीसरी शख्सियत इस फिल्म के रीमेक के कंपटीशन में शामिल थी वो थे अभिनेता जितेंद्र। जब बाकी दोनों पार्टियां रीमेक राइट्स के लिए सौदेबाजी कर रही थी, फिरोज खान ने अपने शाही अंदाज में इस कंपटीशन में एंट्री मारी और 10 लाख रुपए का एक चेक नायकन बनाने वालों को थमा दिया। फिरोज खान का बड़ा मन था कि इस फिल्म में एक बार फिर अमिताभ बच्चन डॉन का किरदार करे और वो बने उनके लंगोटिया यार। लेकिन किस्मत का संयोग देखिए कि तभी विनोद खन्ना का फोन फिरोज खान के पास आ गया। विनोद खन्ना अमेरिका से ओशो का आश्रम छोड़कर वापस लौटे थे और अच्छे रोल की तलाश में थे। फिरोज खान की फिल्म कुर्बानी में विनोद खन्ना ने आखिरी वक्त में काम करने के लिए हाँ करके उन्हें परेशानी से बचाया था। इस बार बारी फिरोज खान की थी, तो दोस्ती का फर्ज निभाने की खातिर और तो उन्होंने विनोद खन्ना को अपने साथ इस फिल्म में शामिल कर लिया और इस चक्कर में अमिताभ बच्चन फिल्म से आउट हो गए थे। दोस्तों, ये तो बात हम सब जानते हैं कि फिल्म Dayavan की चर्चा फिल्म में माधुरी दीक्षित और विनोद खन्ना पर फिल्माए गए अतरंग दृश्यों को लेकर खूब चर्चा में रही। माधुरी दीक्षित तब तक सुपरस्टार नहीं बनी थी और उस समय तक खुद दूसरे सितारों के आभामंडल को देखकर प्रभावित हो जाती थी माधुरी दीक्षित। विनोद खन्ना की वो शुरू से ही दीवानी थी और सामने विनोद खन्ना के शरीर देख उनका अपने शरीर से ही नियंत्रण छूट गया था। उसके बाद जो कुछ कैमरे पर शूट हुआ था वो अब हिंदी सिनेमा का इतिहास बन चुका है।
इसी एक दृश्य ने माधुरी को भी रातों रात चर्चित कर दिया था। दिलचस्प बात यह भी है कि विनोद खन्ना की पत्नी का रोल फिल्म Dayavan में करने के बाद माधुरी ने विनोद खन्ना के बेटे अक्षय खन्ना की हीरोइन के तौर पर भी फिल्म मोहब्बत में काम किया है। ऐसा काम उनसे पहले हेमा मालिनी ने राज कपूर और रणधीर कपूर के साथ सपनों का सौदागर और हाथ की सफाई में किया था। श्रीदेवी ने भी धर्मेंद्र और सनी देओल दोनों के साथ बतौर हीरोइन चालबाज और नाकाबंदी में काम किया है। Dayavan से श्रीदेवी का जो नाता था वो बस इतना ही था कि श्रीदेवी माधुरी दीक्षित से पहले इस फिल्म में काम करना चाहती थी, लेकिन श्रीदेवी का नाता बनते बनते रह गया इस फिल्म से। फिरोज खान ने जब अमिताभ बच्चन को फिल्म में लीड रोल देने की पेशकश की थी तो उन्होंने अमिताभ बच्चन के साथ जो हीरोइन साइन की थी वो थी श्रीदेवी। बोनी कपूर ने श्रीदेवी के नाम की पैरवी की थी। श्रीदेवी की उन दिनों बन रही एक फिल्म के रशेस भी फिरोज खान ने देखे थे, लेकिन जब अमिताभ बच्चन की जगह फिल्म में विनोद खन्ना आ गए तो हीरोइन भी श्रीदेवी नहीं रही। दोस्तों, फिल्म Dayavan का संगीत भी फिल्म की रिलीज से पहले काफी चर्चा में रहा। अपने favourite music composer Kalyan ji Anand ji के बजाय इस बार फिरोज खान ने लक्ष्मीकांत प्यारेलाल पर दांव खेला था। कल्याण जी आनंद जी ने फिल्म के संगीत में काफी प्रयोग भी किए। गजलों को ऑटो रिक्शा और टेम्पो तक पहुंचा देने वाले पंकज उधास का नाम फिल्म में जो गाया गाना चिट्ठी आई है उन दिनों बहुत ही ज्यादा मशहूर हो रहा था और शोहरत के सबसे ऊंचे पायदान पर था। और फिल्म Dayavan में उनके हिस्से में आया फिल्म का सबसे बड़ा गाना आज फिर तुम पे प्यार आया है। ये गाना लिखा था अजीज कैसी ने और फिल्म में सिक्किम में रहने वाले जॉली मुखर्जी को भी पहला ब्रेक मिला। जिंगल्स के लिए काम करने वाले जॉली मुखर्जी उन दिनों हवाई सेवा वाली कंपनियों की ऑनलाइन फ्लाइट सर्विसेज में काम कर रहे थे और मशहूर गायक हरिहरन के तो तमाम एल्बमों का म्यूजिक जॉली ने ही अरेंज किया था। फिल्म Dayavan के सेट पर वो किसी से मिलने पहुंचे थे तो उनका परिचय फिरोज खान से हो गया। फिरोज खान को जब ये पता चला कि जोली गाते भी अच्छा हैं तो उन्होंने उनसे इंदिवर का लिखा चाहे मेरी जान तू ले ले गाकर सुनाने को कहा। जोली ने गाना गाया, फिरोज खान को ये गाना भा गया और फिल्म Dayavan जोली के करियर की बतौर सिंगर डेब्यू फिल्म बन गई। फिल्म में एक गाना मोहम्मद अजीज ने भी गाया है। ये गाना फिल्म की ओरिजिनल प्लानिंग में शामिल नहीं था और एन रिलीज से पहले फिल्म में जोड़ा गया था ये गाना। दोस्तों, साल 1988 में रिलीज हुई फिल्म Dayavan में विनोद खन्ना और माधुरी दीक्षित दोनों के अभिनय की खूब तारीफ हुई थी। सिनेमाटोग्राफर कमल बॉस ने भी फिल्म में कमाल का कैमरा वर्क दिखाया। फिल्म के बाकी तकनीकी पक्ष जो थे वो भी मजबूत रहे। बस ये फिल्म फिरोज खान की अपनी स्टाइल की तेज रफ्तार सिनेमा से कदम ताल नहीं कफा कमाया कमाने की उम्मीद थी और अच्छा मुनाफा कमाया भी फिल्म ने। लेकिन ये फिल्म फिरोज खान की बतौर निर्देशक इसके पहले की फिल्में जैसे धर्मात्मा, कुर्बानी और जाबाज के आगे कमजोर रही। नायकन के हीरो जो थे कमल हसन, उनको भी फिल्म Dayavan कुछ खास पसंद नहीं आई थी।
लेकिन फिल्म जब रिलीज हुई तो इसने तहलका मचा दिया था। मुंबई में इतने शानदार प्रीमियम फिल्मों के बहुत ही कम हुए हैं जितना शानदार प्रीमियम Dayavan का हुआ था। सितारों की उस बरसात में सबसे खास मेहमान थे विनोद खन्ना के पिता कृष्णचंद खन्ना। आमतौर पर वो फिल्मों से दूर ही रहते थे, लेकिन बेटे की अमेरिका से वापसी के बाद ये बहुत बड़ी फिल्म थी तो वो खास तौर पर फिल्म देखने पहुंचे थे और माधुरी के साथ अपने बेटे के अंतरंग दृश्यों को देखकर पास में बैठे बेटे को हक्का बक्का देखते रह गए थे विनोद खन्ना के पिता कृष्णचंद खन्ना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। ये थी फिल्म Dayavan की बातें। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर दोस्तों आप भी जानना चाहते हैं अपनी पसंद की किसी भी मूवी के बारे में तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। आपकी पसंद का फिल्म का वीडियो ज़रूर बनाया जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thank you.